नमस्ते, मैं हूँ DeeptiGajjar. पुस्तक का नाम है हमारे समाज सुधारक। लेखक है विभा देवसरे। भगवान बुद्ध, अहिंसा, प्रेम और दया के उन्नायक। घना जंगल था। कुमार सिद्धार्थ तीर कमान लिए शिकार के लिए जा रहे थे। उनके साथ कुछ और भी शिकारी थे। भटकते भटकते कुमार सिद्धार्थ थक गए थे। किसी ऐसी जगह चलो जहाँ थोड़ी देर आराम कर सके, कुमार सिद्धार्थ ने अपने साथी से कहा। जंगल में ऐसी जगह कहाँ है कुमार? तो घर लौट चलो। बिना शिकार किए ही? हाँ, शिकारी खाली हाथ लौटे तो लोग उसे शिकारी नहीं मानते। वह व्यक्ति तभी चौंक कर बोला, वह देखिए कितना सुंदर हिरन है, जल्दी कीजिए, आपका एक तीर ही काफ़ी होगा। कुमार सिद्धार्थ ने तीर को धनुष पर चढ़ाकर निशान साधा। हिरन का वह छोटा सा बच्चा अगले क्षण मौत के मुंह में जाने वाला था। तभी सिद्धार्थ की नज़र हिरन की मां पर पड़ी। वह बड़ी बड़ी आंखों से सिद्धार्थ की ओर देख रही थी, जैसे कह रही थी, क्या बिगाड़ा है इसने, इस पर दया नहीं कर सकते? कुमार सिद्धार्थ का हाथ ढीला पड़ गया। शिकारियों के बहुत कहने पर भी उन्होंने तीर नहीं चलाया। अगले ही क्षण वह वापस राजमहल की ओर लौट चले। उन्होंने मन ही मन तय किया कि मैं जीव हत्या नहीं करूँगा। हिंसा से बड़ा पाप नहीं है। सब पर दया करनी चाहिए, उनसे प्रेम करना चाहिए। कुमार सिद्धार्थ दुनिया की बुराइयों से परेशान हो जाते। उन्हें किसी को सताना अच्छा न लगता। एक दिन वह बाग में टहल रहे थे। अचानक तीर से घायल एक हंस उनके सामने आकर गिरा। सिद्धार्थ ने तुरंत उसे उठा लिया। तीर निकालकर उसके घाव की मरहम पट्टी में जुट गए। तभी देवदत्त वहां आ गए। उसने कहा, यह हंस मेरा है, मैंने इसे अपने तीर से मार गिराया है। सिद्धार्थ ने कहा, लेकिन मैंने इसकी जान बचाई है। हंस मेरा है, मारने वाले से बचाने वाले का हक ज़्यादा है। दूसरों के दुख से दुखी होने वाले सभी जीव के प्रति प्रेम करने वाले कुमार सिद्धार्थ धीरे धीरे बदलने लगे। पिता शुद्धोधन ने यशोधरा के साथ उनका विवाह कर दिया। उनके एक पुत्र भी हुआ, राहुल। लेकिन सिद्धार्थ को लगता कि दुनिया के दुखों को दूर करना ही सच्ची मानव सेवा है। एक दिन आधी रात के समय सिद्धार्थ ने राजमहल छोड़ दिया। जंगलों में भटकते रहे, फिर धर्म ग्रंथ पढ़े, विद्वानों और संतों से बातचीत की, वर्षों तपस्या भी की, लेकिन फिर भी मन शांत न हुआ। वह जानना चाहते थे कि मैं संसार का दुख कैसे दूर कर सकता हूँ। घूमते घूमते वह गया पहुँचे। वहाँ उन्होंने कठिन तपस्या की। यहीं इन्हें ज्ञान प्राप्त हुआ। वह बुद्ध हो गए। तभी से उन्हें महात्मा बुद्ध के रूप में लोग जानने लगे। गया से महात्मा बुद्ध सारनाथ आए। वहाँ से अपने शिष्यों को लेकर देश के अनेक नगरों में गए और उन्हें धर्म की बातें बताई। वह जनता की बोली में अपनी बात कहते थे। लोगों ने उनकी बातें सुनी और बौद्ध धर्म को स्वीकार किया। भगवान बुद्ध कहते थे, संसार में सब बराबर है, न कोई छोटा है न बड़ा।
ऊंच नीच का भेद नहीं मानना चाहिए। एक बार वह किसी गांव से गुजर रहे थे। उनके शिष्य आनंद को प्यास लगी। वह कुएं पर गए। पानी भरने वाली एक कन्या से पानी पिलाने के लिए कहा। वह बोली, मैं चांडाल की लड़की हूँ, अछूत हूँ, मैं कैसे आपको पानी पिलाऊं? आनंद ने कहा, मैंने तुमसे तुम्हारी जाति नहीं पूछी, पानी पिलाने के लिए कहा है। भगवान बुद्ध ने हमें यही सिखाया है कि जाति पाति का भेद भूल जाओ, सबको एक सा इंसान समझो, फिर भला तुम्हारे हाथ से पानी पीने में क्या हर्ज है। उस चांडाल कन्या ने उन्हें पानी पिला दिया। वह भगवान बुद्ध की भक्त बन गई। एक दिन भगवान बुद्ध अपने शिष्यों के साथ जंगल से होकर जा रहे थे। वहाँ अंगुलीमाल डाकू का आतंक छाया था। उसके डर से उधर कोई नहीं जाता था, लेकिन भगवान बुद्ध निडर होकर गए। अंगुलीमाल उन्हें मारने के लिए दौड़ा, लेकिन उनके निकट आकर रुक गया। वह उनके चरणों में गिर पड़ा। भगवान बुद्ध ने कहा, लोगों के प्रति घृणा और शत्रुता का भाव छोड़ दो, सबको प्रेम करो। अंगुलीमाल उसी क्षण से भगवान बुद्ध का शिष्य बन गया। भगवान बुद्ध की वाणी सच निकली। वह कहते थे, प्रेम और दया से डाकू तो क्या, जंगली जीवों को भी वश में किया जा सकता है। उस समय के समाज में जाति, धर्म और संपत्ति को लेकर भेदभाव का वातावरण छाया था। भगवान बुद्ध ने समाज की इन बुराइयों को दूर करने का प्रयत्न किया। जाति बंधनों को तोड़ फेंकने को कहा। सब पर दया करना और किसी को भी पीड़ा न पहुंचाना सच्चा धर्म बताया। इसे ही उन्होंने अहिंसा धर्म कहा। सबसे प्रेम करना, सपने में भी किसी के प्रति अहिंसा का भाव न लाना सच्चा मानव धर्म है। जिस समाज में ऐसे विचार उत्पन्न हो जाते हैं वही सुखी रह सकता है। धीरे धीरे बौद्ध धर्म देश में ही नहीं विदेशों में भी गया। चीन, जापान, श्रीलंका आदि अनेक देशों में आज भी बौद्ध धर्म माना जाता है। हमारे यहाँ आज भी अहिंसा का सिद्धांत माना जाता है। जाति पाति के बंधनों को तोड़ने के प्रयत्न किए जा रहे हैं। भगवान बुद्ध के उपदेश आज भी हमें नए समाज के निर्माण के लिए रास्ता दिखाते हैं।